ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचाईता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है जैसा कि आप सबको विदित है कि चोदा तारिक को सूर्य ग्रहन है और ग्रहन काल जो है वो तंत्रिकों के लिए सर्वस्रेष्ट अवसर होता है किसी भी तंत्र को सिद्ध करने के लिए किसी भी मंत्र को सिद्ध करने के लिए तो अपना समय वेर्थ ना करते हुए आप चोदा तारीक को अपना कोई भी अनुष्ठान संपूर्ण कर सकते हैं और ये कुछ ऐसा अफसर है जो कि आप अगर कोई भी सिध्धी करते हैं तो आपको इसकी सिध्धी मिल जाएगी तो कल हम कुछ ऐसे अनुष्ठान करेंगे जिसमें कि मानव जाती का कल्यान हो कुछ ऐसे प्रियोग करेंगे जिनसे कि आपको तांतरिक प्रियोगों से बचाने के लिए कोई यंत्र बनाये जाए कोई तंत्र बनाये जाए तो इस सूरे ग्रहन में हम कुछ ऐसे यंत्र बनाएंगे जिससे कि किसी भी तरह का टोणा, टोटका, हुडू, वुडू किसी भी तरह की काली नजर, कोई भी टोटका, अगर कोई दूर बैठा कर रहा है आप पर तो उससे बचाव किया जासके तो हम काले धतूरे का प्रयोग करके एक ऐसा तंत्र बनाएंगे जिससे कि किसी भी तरह की कोई भी नकारात्मक उर्जा आपके घर को छूबी ना पाए चाहे आप घर में हो या बाहर हो, कोई आप पर बुरी नजर ना डाल सके कोई भी आपका अनिष्ट ना कर सके तो काले धतूरे का ये प्रयोग हम करेंगे, कल दोपहर बारा बजे और इसके बाद जो भी इच्छुक हैं, इस यंत्र को लेने के काले धतूरे के यंत्र को लीजिए और इस से आपके जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई अनहोनी नहीं होगी आपको लगता है कि आपके बहुत सारे दुश्मन है, आपका व्यापार बंद कर दिया गया है या किसी भी तरह कि आपको नकारात्मक उर्जा अपने आसपास दिखती है रात को सपने बुरे आते हैं और ऐसा लगता है कि आपके साथ साथ कोई चल रहा है तो आपको इस यंत्र की आविशक्ता है इस यंत्र को बस अपने घर में रखिए और जब बाहर जाएं तो अपने साथ ले जाएं इससे जितनी भी नकारत्मक उरजाएं होंगी वो आपको छू भी नहीं पाएंगे इसको पहनने की विधी कुछ ऐसी है कि आपको जब इसे पहने जब आप बाहर जाएं तो यह ऐसे पहनना है कि लोग जब देखें तो उनकी पहली नजर इस यंत्र पर पड़े इससे होगा ये कि कोई भी आप पर बुरी बला बुरी नजर नहीं कर पाएगा और अगर रिमोटली कोई सिद्धी कर रहा है कोई तांतरिक प्रयोग कर रहा है कुछ प्रेथ छोड़ रहा है आप पर तो ये जो यंत्र है ये आपकी 101% सहायता करेगा इसके साथ आपको कुछ नियम है जो पालन करना होगा जिनका कभी भी इसको सौच में ना लेकर जाएग जब आप नित्य कर्म से निर्वत्त हो रहे हों उस समय इस तावीज को अपने से अलग करके रख दे खहीं पर और फिर जब आप नहाद होकर फ्रेश हो जाए तब इसको पहनिया सोते समय इस तब इसको ना पहनिया कई बार मैं देखता हूँ कि किसी पर ओपरी होती है आसेब होते हैं जिननात होते हैं तो उनके लिए भी यह कारगर है इस यंत्र को पहनने से अपने पास रखने से इस भू लोक में जितनी भी नकारत्मक उर जाए हैं वो सब आप से कोसो दूर भाग जाएंगे लेकर जाएं, अगर आपके रास्ते से शम्शान घाट पढ़ता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस यंत्र को पहन कर आपको शम्शान घाट में अधिक समय के लिए नहीं खड़ा होना है, क्योंकि ये जो यंत्र है, ये नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करता है, और शम आप से बचाने के लिए इस यंत्र को कभी भी शम्शान खाट में ना लेगी जाए वरना आपका या तो यंत्र गुम हो जाएगा या तूट जाएगा यदि आपने यंत्र पहना हुआ है और फिर भी जब ना आप समशान खाट गए है ना इसका आप अवित्री करण किया गया है तो भी अगर ये तूट कर गिर जाए कहीं गुम हो जाए तो यूँ समझिएगा कि आपकी जो भी मुसीबत आने वाली थी वो इस यंत्र ने ले लि विखर जाएगा तूटकर और इस यंत्र को हमेशा जब सुर्य ग्रैण हो चंद्र ग्रैण हो उस समय पर बाहर रखतें और इसके बाद ये और जाएगा और एक दो घंटे बाद आप पहन सकते हैं इस यंत्र को जब भी पूर्णीमा हो अमावस हो उस समय उतार कर इसको धूब दिपक दिखाएं और इसको चार्ज करना होता है ये नहीं है कि आपने एक बार पहन लिया तो बस उसको पहनी रखिया इसको चार्ज भी करना होता है जब पूर्णीमा हो तो आप छट पर जाएं और रात को रखकर आजएं और सुबह इसको उठा लाएं तो इससे क्या होगा कि इसमें चंद्र की उश्मा आजाएगी और ये अपना काम बखुभी करता रहेगा इसको रोज सुबह धूब दीपक दिखाएं और फिर अपने कले में पहने कभी भी इस यंत्र को पहन कर मास मदिरा का सेवन ना करें ये वर्जित है अगर मास मदिरा आप खाते हैं तो इस यंत्र को पहले दूर रखें और उसके बाद सेवन करें क्योंकि अगर मास मदिरा आप ने इसको पहन कर खाली तो ये अशुद्ध हो जाएगा और बिल्कुल काम नहीं करेगा तो यंत्र को हमेशा इन चीजों से दूर रखें और सात्विक रहें तो बहतर है क्योंकि जब शक्तियां आती हैं तो उनके साथ आपको सात्विक रहना पड़ता है क्योंकि उन शक्तियों को ये सारी चीज़े पसंद नहीं होती और इस यंत्र को कभी भी किसी और को ना दे जो यंत्र आप के लिए बना है वो आप ही के लिए बना है किसी और के लिए सिर्फ एक माटी है और कुछ भी नहीं तो कभी भी इस यंदर को किसी को उधार ना दें किसी को देना क्योंकि इसको यदि कोई दूसरा व्यक्ति प्रयोग मिलाता है तो आपकी जो उर्जा है वो उसके पास चले जाएगे कभी भी किसी को प्रयोग करने के लिए ना दें ना ही किसी टेस्ट के लिए दें बस आप जो है इसको पहने रखें और आपकी जीवन में उन्नती आप सहते ही देख पाएंगे कई बार ऐसा होता है कि लोगों का जो व्यापार है वो बांद दिया जाता है कुछ आसे भीज दे जाते हैं कुछ मसानी कर दिया जाती है और जो आदमी है वो हस्ता खेलता सीधे बैड पर आ जाता है कोई दवादारू नहीं लगती और धिरे धिरे सूखता चला जाता है तो इसको पहन लिया जाए तो ये जितने विकार हैं सारी दूर हो जाएंगे और इस यंत्र को काले धागे में लाल धागे में पहन सकते हैं पहनने का दिन रहेगा शुक्रवार या शनीवार अब बुद्वार को भी पहन सकते हैं और इसको पहनने की अपनी ही विदी है आपको क्या करना है कि जब रात्री हो समय अपनी छत पर जाएं या फिर बाहर जाएं और एक मिट्टी का बरतन ले मिट्टी के बरतन में अपना अक्ष देखते हुए अपना चहरा देखते हुए आपको ये पहनना है और अक्ष ऐसे देखना है कि उसके अंदर जो है पूल्णीमा का चंद्रमा दिख रहा हो चंदर्मा को देखते हुए आपको ये यंत्र पहनना है तो ऐसा करने से आपका भाग्योदे हो जाएगा आपके बिगड़े हुए काम बन जाएंगे बंद दुकाने खुल जाएंगी यूँ समझिए यदि आपने किसी ने आपका बंधन भी कर रखा है तो वो भी तूड़ जाएगा हमें नहीं पता होता कि हमारे उपर कितने बंधन है कई लोग जो हैं आपसे इरशा करते हैं वो आप पर बंधन लगा देते हैं और बंधन से ऐसा होता है कि जैसे आपने एक भीड को देखा होगा एक बक्री को देखा होगा कि उसको छोटी सी रशी से बांध दिया जाता है तो उसका इतना रेडियस होता है वो बस उसी जगे पर चक्कर काटकर वापिस आ जाती है आगे नहीं भड़ पाती तो अगर जीवन में आपको भी ऐसा लगता है कि आपको बान दिया गया है आप पैसे तो बहुत कमाते हैं लेकिन खर्च हो जाते हैं कहीं दिखते ही नहीं है सेलरी आई और अगले ही हफते खतम कुछ प्रोग्रस नहीं हो पा रही है कुछ उन्नती नहीं हो पा रही है तो मेरे भाई ये यंत्र जो है ये मंगाए और इसको पहने और फिर देखे किस तरह से आपके जीवन में परिवर्तन आना शुरू होता है किस तरह से आप उन्नती को प्राप्त होते हैं आपकी जो बुद्धी है उसमें नई विचार आएंगे कई बार लोग बुद्धी को भी बान देते हैं तो जो बुद्धी है वो सोच नहीं पाती समझ नहीं पाती कि क्या क्या करना है और उल्टे पुल्टे काम होने लग जाते हैं तो उस समय अगर आप इस यंत्र को पहन लें तो आपकी जो बुद्धी है वो सद बुद्धी हो जाएगी आपके अंदर अच्छे विचार रहने लग जाएगे और नकारात्मक उर्जा आपसे कोसो दूर रहेगी कुल मिलाकर ये जो यंत्र में बनाऊंगा ये रामबान इलाज है किसी भी तरह की नकारात्मक उर्जा के लिए चाहे वो आसेव हो, जिन हो, भूत हो, प्रेथ हो या कोई दूसरे गरह का कोई ऐसी एंटिटी हो जिसके बारे में आप जानते भी ना हो और वो आपके पीछे लग गया हो कई बार ऐसा होता है कि आज केल जो है फैशन बन गया है बहुत सारा पर्फिम लगा लेते हैं बहुत सारी सुगंद लगा लेते हैं और उसके बाद बाहर जाते हैं तो इससे क्या होता है कि चीजे अट्रैक्ट होती हैं सिर्फ मनुष्य ही नहीं कुछ ऐसी चीज़े भी होते जिने हम देख नहीं पाते और वो आपके पीछे लग जाती है और इसके बाद जो है आपका जो कार है वो बिगणना शुरू हो जाता है आपके बंते-बंते काप बिगणने शुरू हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में भी आप इस यंद्र का प्रियोक कर सकते हैं किसी भी तरह की जानकारे के लिए आप कॉल कीज़ेगा 999-84-16-25 पर और मुझे WhatsApp कर सकते हैं इसी नमबर पर धन्यवाद